रादे रादे फ्रेंड्स आज हम जा रहे हैं गाउं में मेरे लड़ू गोपाल रेडी हो चुके हैं और इधर मेरे गाउं में दो चुन्नू मुन्नू बेटे हैं उनके लिए मैंने ट्वाइस खरीदे हैं और आज मेरे लड़ुगोपाल पहली बार गाउं में जा रही हैं ये देखे उन्होंने आज पहली बार यात्रा किया है वो बहुत खुश है और अब हम आ गई है गाउं में और ये मेरा चोटा बेटा को ट्रैक्टर चला रहा है हम ट्रैक्टर को रात को अंदर खड़ा करते हैं और सुबह बाहर खड़ा कर देते हैं बच्चे इसी में जूलते रहते हैं और ये बहुत खुश होता है ट्रैक्टर पे बैठ गे और नमन और संसकार भी खुश होते हैं इदर मेरी देवरानी ने दस सहरे के उपले बना दिये हैं क्योंकि दस सहरे में गोबर के उपले बनाए जाती हैं इदर में गोबर के उपले बनाए जाती हैं इदर में गोबर के उपले जाती हैं और ये देखें फ्रेंड्ट समने घर के इंदर एक होद बनार रखा है जब ही पानी की कमी होती है तो हम टैंकर मंगवा लेते हैं अभी भी थोड़ी बहुत गाउं में पानी की कमी है और परिवारी खटा हो रहा है इसलिए मेरे देवर ने पानी का टैंकर मंगवा लिया है टैंकर में बहुत पानी आता है आस-पास के लोग भी पानी भरके लेके जाते हैं झाल झाल यहां पर हमने सांजी माता डाली हुई है यह नवरात्रों में ही बना दी जाती है और अब हम सांजी माता की विदाई करेंगे उसका भाई उसको लेनी आएगा हारे गर में सांजी माता जरूर बनाई जाती है शहरों में नहीं बनाई जाती और ये मेरी बड़ी सास की बहन है ये देखिए फ्रेंड्स ये आपको राम राम कर रही है इनकी राम राम जरूर ले और इधर हम सबने मिलकर रावन बनाया है कितना बड़ा रावन बनाया है सभी बच्चों ने गाउं में घर गर जाके पैसे खटे किये हैं बेसक किसी के पास हो फिर भी बच्चे गाउं के हरे गर में एक के घर में अपने पाने में जाते हैं और पैसे खटे करते हैं और कितना बड़ा बनाया है सभी बच्चे मिलकर रावन का देहन करेंगी और ये देखिए यहाँ पर अकू जिद कर रहा है कि मैं चोटी कटिया पर बैठूंगा ये देखिए कू को मिट्टी में खेलना बहुत पसंद है और ये मिट्टी में हरदम खेलता रहता है पीछे ही पारक है हमने घर के पीछे पारक बनाया हुए और ये देखिए इसको रेट में कुछ मिल गया है सरीया ओहो पहलवानी करेगा भी पारक बनाया है यहां पर मैंने चुला जला लिया है आज चुले पर खाना बनेगा वैसे तो हम हरदम एक टाइम तो जरूर चुले पर खाना बनाते है और अब हम आ गए हैं घूमने के लिए बाहर और ये देखिए अमारे गाओं का जोड कितना बड़ा है अगर आज की वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी हो मरे गाओं का टूर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाईक करें शेयर करें और ज्वाद़ा से ज्वाद़ा सब्सक्राइब करें ऐसे ही मैं आगे आपके लिए वीडियो लेका राती रहूंगी रादे रादे